नमस्कार, मैं Santosh Kumar Mishra आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे धातु एवं अधातु के रासायनिक गुणों में अंतर के बारे में। बहुत ही सरल ट्रिक से आज हम लोग धातु एवं अधातु के रासायनिक गुणों में अंतर को जानेंगे। ये ऐसी ट्रिक है, बस एक लाइन आपको याद करना है और उसके बाद आप धातु एवं अधातु में पाँच अंतर बहुत आसानी से लिख पाएँगे। चलिए शुरू करते हैं। जो ट्रिक है वो देखिए आप लोग, ये ट्रिक आपको याद करना है। O HCl तनु आजा, ये है ट्रिक O HCl तनु आजा, तनी आजा, ठीक है। तो O HCl तनु आजा, ये आप एक बार यदि आपने याद कर लिया तो ये बहुत आसानी के साथ आप धातु एवं अधातु में पाँच रासायनिक गुणों में अंतर आसानी के साथ लिख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या है। ये पाँच इसमें जो दिए हुए हैं, ये पहला नंबर ओ है। ओ मतलब होता है ऑक्सीजन, ओ से मतलब है ऑक्सीजन। तो पहला पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन के साथ क्रिया। अभी पहले मैं ट्रिक की बात करता हूं, उसके बाद फिर धातु अधातु के गुणों के बारे में बात करूंगा। तो पहला क्या हो गया, ओ मतलब ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ क्रिया, सभी के साथ क्रिया होगी, ध्यान रखिएगा, सभी में के साथ क्रिया, के साथ क्रिया लिखना है आपको। तो ऑक्सीजन के साथ क्रिया से ये फर्स्ट नंबर हो गया। सेकेंड नंबर पे आपको लिखना है हाइड्रोजन, एच का मतलब हाइड्रोजन, HCl नहीं लेना है अपने को, यहाँ H को अलग करना है, Cl को अलग करना है। तो सेकेंड नंबर पे हो जाएगा आपका हाइड्रोजन के साथ क्रिया। सेकेंड नंबर क्या हो गया, हाइड्रोजन के साथ क्रिया। अब थर्ड नंबर पे है Cl, Cl मतलब क्लोरीन। अब थर्ड नंबर पे लिखना है आपको क्लोरीन के साथ क्रिया, तो O HCl हो गया। अब यहां पर चौथे नंबर पे है तनु आजा, तो तनु आ मतलब तनु अम्ल, क्या है ये, तनु आ मतलब तनु अम्ल। चौथा नंबर हो गया तनु अम्ल। तो लिखेंगे हम यहाँ चौथे नंबर पे तनु अम्ल के साथ क्रिया। और पांचवें नंबर पे हम लिखेंगे जा, जा अर्थात जल, जल के साथ क्रिया। किसके साथ, जल के साथ क्रिया। तो इस तरीके से ये पांच पॉइंट हमारे बन जाएंगे। कौन कौन से हुए देख लीजिए, ओ से ऑक्सीजन, एच से हाइड्रोजन, Cl से क्लोरीन, तनु आ से तनु अम्ल और जा से जल। तो इनके साथ आपको लिख देना है, ये सभी के साथ ये पॉइंट्स याद रखिए और सभी के साथ लिखना है के साथ क्रिया, ऑक्सीजन के साथ क्रिया, हाइड्रोजन के साथ क्रिया, क्लोरीन के साथ क्रिया, तनु अम्ल के साथ क्रिया और जल के साथ क्रिया। तो ये सभी के साथ अभिक्रियाओं को लिखना है। और अब पॉइंट्स देखिए कि धातु और अधातु में क्या लिखना है। तो एक चीज का ध्यान रखेंगे, ऑक्सीजन के साथ क्रिया हो रही है तो ऑक्साइड बनेगा। क्या बनेगा, ऑक्सीजन के साथ क्रिया हो रही है तो ऑक्साइड का निर्माण होगा।
पहला पॉइंट। दूसरा, हाइड्रोजन के साथ क्रिया हो रही है तो हाइड्राइड का निर्माण होगा। किसका निर्माण होगा? हाइड्राइड का निर्माण होगा। क्लोरीन के साथ क्रिया हो रही है तो क्लोराइड का निर्माण होगा। क्लोरीन के साथ क्रिया हो रही है तो हाइड्राइड का निर्माण होगा। तनु अम्ल और जल के साथ क्रिया होगी तो धातुएँ हाइड्रोजन गैस मुक्त करेंगी दोनों। लास्ट के जो हिंदी वाले हैं ये ध्यान रखिएगा कि ये हाइड्रोजन गैस मुक्त करेंगी और अधातु क्रिया नहीं करती हैं। चलिए अब फिर से देखें इसको एक बार। ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेंगे तो ऑक्साइड का निर्माण होगा। जो धातु होती हैं वो क्षारीय धात्विक ऑक्साइड बनाती हैं। इस चीज को विशेष ध्यान रखेंगे कि जो धातुएँ होती हैं वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके क्षारीय धात्विक ऑक्साइड बनाएँगी। ऑक्साइड तो हमको पता है कि ऑक्सीजन के साथ क्रिया हो रही है तो ऑक्साइड बन रहा है, लेकिन ये ध्यान रखना है अपने को कि ये क्षारीय धात्विक ऑक्साइड बनाती हैं। और अधातु क्या करेंगे? अधातु अब यहाँ क्षारीय बन गया, अब बचा क्या? अम्लीय और उदासीन। तो अधातु जो है वो अम्लीय या उदासीन ऑक्साइड का निर्माण, ऑक्साइड का दोनों में निर्माण होगा, लेकिन धातु में क्षारीय ऑक्साइड का निर्माण होगा और अधातु में अम्लीय या उदासीन ऑक्साइड का निर्माण हो गया। पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, हाइड्रोजन के साथ क्रिया, तो प्रायः अधिकतर धातुएँ हाइड्रोजन के साथ क्रिया नहीं करती हैं, लेकिन जो कुछ भी क्रियाशील धातु हैं वो क्रिया करके धात्विक हाइड्राइड बनाएँगे। ध्यान रखेंगे, क्योंकि धातु है तो बहुत सिंपल है, धात्विक लिख दीजिए, धात्विक हाइड्राइड बनाएँगे, या फिर यहाँ लिख दीजिए कि अधिकतर धातुएँ क्रिया नहीं करती हैं, और जो क्रिया करती हैं वो क्या बनाती हैं? धात्विक हाइड्राइड। हाइड्रोजन के साथ क्रिया हो रही है तो हाइड्राइड बनेगा, और धातुओं में हो रहा है तो धात्विक हाइड्राइड बनेगा। अधातु में क्या होगा? स्थायी सहसंयोजक हाइड्राइड का निर्माण होगा। स्थायी अधातुओं के साथ हाइड्रोजन क्रिया करती है तो स्थायी सहसंयोजक हाइड्राइड का निर्माण होगा। ध्यान रखेंगे सहसंयोजक, ये जो सहसंयोजक शब्द है ये दो बार आएगा और वो अधातु में ही आएगा, धातुओं में नहीं आएगा। तो हाइड्राइड का निर्माण होगा, कैसा हाइड्राइड? सहसंयोजक। क्लोरीन के साथ क्रिया हो रही है तो क्लोरीन के साथ क्रिया होगी तो क्लोराइड का निर्माण होगा। धातुओं में आयनिक क्लोराइड बनता है, ध्यान रखेंगे धातुओं में आयनिक क्लोराइड बनता है और अधातुओं में सहसंयोजक क्लोराइड बनता है। अधातुओं में सहसंयोजक क्लोराइड बनता है। तनु अम्ल के साथ क्रिया होने पर धातुएँ हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। दोनों में याद रखिएगा, तनु और जल, तनु अम्ल और जल के साथ क्रिया करके धातु हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं, दोनों सिंपल हैं। और अधातुएँ दोनों से क्रिया नहीं करती हैं, अर्थात अधातु ना तो तनु अम्ल के साथ क्रिया करती है ना जल के साथ क्रिया करती है। तो ये दोनों और बहुत ईजी हैं, दोनों में लिख देना है धातुएँ हाइड्रोजन गैस मुक्त करेंगी और अधातु क्रिया ही नहीं करती हैं। तो ये दो पॉइंट तो आपके बहुत अच्छे के साथ, बहुत अच्छे से बन जाएँगे। ये चौथा और पांचवा, तनु अम्ल और जल में, ये तनु अम्ल और जल में एक में ये धातुएँ हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं और धातुएँ हाइड्रोजन गैस मुक्त, सॉरी ये क्रिया ही नहीं करती हैं।
क्लोरीन में तो आयनिक क्लोराइड बनेगा, धातुएँ आयनिक बनाएँगी तो आयनिक क्लोराइड बनेगा, और अधातु क्लोरीन के साथ क्रिया करके सहसंयोजक क्लोराइड, तो दोनों में यहाँ सहसंयोजक, सहसंयोजक क्लोराइड भी बन रहा है और सहसंयोजक हाइड्राइड भी बन रहा है, तो दोनों सहसंयोजक क्लोराइड, सहसंयोजक हाइड्राइड, और इधर हाइड्रोजन के साथ क्रिया करके धातुएँ, जो भी क्रियाशील धातुएं हैं धात्विक हाइड्राइड बनाती हैं। पहला पॉइंट था ऑक्सीजन के साथ ऑक्साइड बनेगा, क्षारीय धात्विक, और इधर अम्लीय या उदासीन। उम्मीद करता हूँ ट्रिक के माध्यम से आप बहुत आसानी के साथ धातु एवं अधातु के रासायनिक गुणों में अंतर कर पाएंगे, इनका नोट्स बना पाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।